तो फाइनली मेरे पास आ चुकी है Fireboltt Hurricane smartwatch और पर्सनली मेरे को इस स्मार्ट वॉच का बहुत लंबे समय से वेट था और डिलीवरी बहुत लेट आई है बट फाइनली आ चुकी है तो Unboxing और रिव्यू देने वाला हूँ Fireboltt Hurricane smartwatch का। तो इस बॉक्स को मैंने पहले से ओपन कर दिया था और यहाँ पे आप देख सकते हो, सबसे पहले देखने को मिल जाएगा इस स्मार्ट वॉच का बिल और वैसे तो इस स्मार्ट वॉच की प्राइस टू थाउज़ेंड रुपीज़ है बट मैंने ये ऑर्डर की है सिर्फ सेवनटीन हंड्रेड में। जी हाँ दोस्तों, ये सिर्फ 1700 में ऑर्डर की है मैंने। तो अगर आपको भी 1700 में परचेज़ करनी हो तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो के बीच में आपको बताऊंगा कि इस स्मार्ट वॉच को 1700 में कैसे ऑर्डर करें। तो सबसे पहले अगर बात करें बॉक्स की तो यहाँ पे आपको बहुत अच्छा डिज़ाइन देखने को मिल जाता है विराट कोहली के इमेज के साथ। यहाँ पे कुछ की फीचर्स मेंशन किए गए हैं। और अगर बात करें बॉक्स कंटेंट्स की तो यहाँ पे आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगी Fireboltt Hurricane smartwatch और उसी के साथ देखने को मिल जाएगा इसका मैग्नेटिक टू पिन चार्जर और उसके बाद देखने को मिल जाएगी यूजर मैनुअल जो कि पूरी बुक की तरह बड़ी सी है। और उसके बाद देखने को मिल जाएंगे कुछ कार्ड्स जैसे कि thank you, उसी के साथ गाना का सब्सक्रिप्शन, उसी के साथ यहाँ पे आपको बुक माई शो का कार्ड देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे बोल्ट प्ले का कार्ड देखने को मिल जाएगा। तो ये सारे कार्ड्स भी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले अगर बात करें इस स्मार्ट वॉच के बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की तो यहाँ पे आपको बहुत स्टाइलिश डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी जो कि बहुत अच्छी लगती है। उसी के साथ यहाँ पे आपको साइड्स में मेटल बिल्ड देखने को मिल जाएगी और पीछे की साइड में पॉलीकार्बोनेट बैक देखने को मिल जाएगा सेंसर्स के साथ। और यहाँ पे आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी फायरबोल्ट की और यहाँ पे टू पिन दी गई है चार्जिंग के लिए। इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको रिमूवेबल स्ट्रैप्स का भी फीचर देखने को मिल जाएगा, यानी कि मार्केट से कोई भी नए स्ट्रैप्स परचेज करके लगा सकते हो। और लास्ट में अगर बात करें इस स्मार्ट वॉच के वेट की तो इस स्मार्ट वॉच का वेट होने वाला है 47 ग्राम्स और 47 ग्राम्स के हिसाब से लाइट वेट है और उतनी ज़्यादा हैवी फील नहीं होगी। तो ओवरऑल इस स्मार्ट वॉच के अंदर बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल जाती है। मेटल बिल्ड के साथ वेट कम है, ये बहुत अच्छी बात है। इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको 1.3 इंचेस का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है 2.5D कर्व के साथ, जिसके अंदर आपको 240 बाई 240 का रिजोल्यूशन देखने को मिल जाता है। और ओवरऑल अगर बात करूँ ब्राइटनेस की तो थोड़ी बहुत सनलाइट में यूज़ करोगे तो भी इसका डिस्प्ले विजिबल होगा, पर हार्श सनलाइट में आपको शेड लेना पड़ेगा। और अगर बात करें वॉच फेसेस की तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको फाइव वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल अच्छा डिस्प्ले है, बट इसके अंदर आपको साइड साइड्स में हल्का हल्का बेजल देखने को मिलता है, जो कि कंसिडर कर सकते हैं इसके प्राइस रेंज को देखते हुए।
उसी के साथ यहाँ पे आपको कस्टम वॉच फेस का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और अगर बात करूँ कस्टम वॉच फेस की क्वालिटी की तो जस्ट ओके क्वालिटी मिलती है, उतने भी अच्छी क्वालिटी के कस्टम वॉच फेसेस नहीं लगते हैं। और अगर बात करूँ एप्लीकेशन की तो यहाँ पे आपको दा फिट का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको सारी ही फायरबोल्ट की स्मार्ट वॉचेस के साथ देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करूँ फीचर्स की तो बेसिक से फीचर्स है यहाँ पे, जैसे कि drink water reminder, weather synchronization, remote capture और ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। और मेन फीचर आपको देखने को मिल जाएगा वॉच फेसेस का, और यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके कस्टम वॉच फेसेस भी लगा सकते हो। ये smart watch I P sixty seven waterproof भी होने वाली है, यानी कि थोड़ा बहुत पानी वगैरह गिर जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पर एक चीज का ध्यान रखना, ज्यादा डीप वाटर में नहीं ले जा सकते, नहीं तो ये वॉच खराब हो सकती है। और बैटरी बैकअप की बात की जाए तो टू से थ्री डेज का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। अगर बात करें इस स्मार्ट वॉच के यूआई की तो यहाँ पे आपको बहुत अच्छा यूआई देखने को मिल जाएगा और बहुत ज्यादा इजी टू यूज होने वाली है ये स्मार्ट वॉच, क्योंकि यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करके आप वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो। उसके बाद नीचे की तरफ स्वाइप करने पे कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे बेसिक से फीचर्स के साथ वेदर देखने को मिल जाएगा। राइट की तरफ स्वाइप करने पे एप्लीकेशंस देखने को मिल जाता है। इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको दो मेन्यू स्टाइल देखने को मिलेगी, पहली तो ये, और इसके अंदर एक बहुत ही कमाल की चीज है, जैसे कि आपको ये वाले एप्लीकेशन को ओपन करना है तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा, ये इस जगह ले आएगा। उसके बाद इस एप्लीकेशन को इस तरीके से ओपन कर सकते हो। तो बहुत ही कमाल की चीज़ है और यूनिक चीज़ है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। यहाँ पे ये एप्लीकेशन को इस तरीके से लेके आती है और उसके बाद आप इसके ऊपर क्लिक करके यूज़ कर सकते हो। उसी के साथ अगर बात करूँ सेकंड मेन्यू स्टाइल की तो सेकंड आपको इस टाइप से लिस्ट स्टाइल देखने को मिल जाएगी और यहाँ पे एप्लीकेशंस वगैरह ढूंढना ईजी रहता है। और राइट में स्वाइप करने पे आपको बेसिक से कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए अब एक एक करके एप्लीकेशंस टेस्ट करते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले स्टेप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको अपना सारा डेटा देखने को मिल जाएगा बेसिकली। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्लीप मॉनिटर का। तो स्लीप मॉनिटर को टेस्ट करने के लिए रात को मैं वन थर्टी पे सोया था इस स्मार्ट वॉच को पहन के और सुबह सेवन ओ क्लॉक तक उठा था। टू माई सरप्राइज इस स्मार्ट वॉच ने एकदम एक्यूरेट कैलकुलेट किया कि फाइव आवर्स और थर्टी मिनट्स की स्लीप थी। उसी के साथ ग्राफ्स के अंदर डेटा शो हो गया कि कब कब लाइट स्लीप थी और कब कब डीप स्लीप थी। तो अगर बात करें इस स्मार्ट वॉच के स्लीप मॉनिटर की एक्यूरेसी की तो hundred percent accurate sleep monitor देखने को मिल जाएगा और इसकी एक्यूरेसी बहुत ही गजब की आती है। उसके बाद इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको हार्ट रेट और एस पी ओ टू सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए इन्हें टेस्ट करते हैं। तो यहाँ ऑक्सीमीटर के अंदर 63, 64 शो कर रहा है और इस स्मार्ट वॉच के अंदर भी 63 शो कर रहा है। तो हार्ट रेट सेंसर की एक्यूरेसी एकदम मैच करती है ऑक्सीमीटर के साथ।
उसी के साथ यहाँ पे अगर आप नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो 24 आवर्स हार्ट रेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे SpO2 oximeter के अंदर 98 शो कर रहा है और इस स्मार्ट वॉच के अंदर भी 98 शो कर रहा है। तो SpO2 की जो एक्यूरेसी है वो भी बहुत गजब की देखने को मिल जाती है और ऑक्सीमीटर से मैच करती है। और उसी के साथ अगर आप इसमें भी नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पे आपको रिसेंट डेटा देखने को मिल जाएगा। सो उसके बाद आपको ट्रेनिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको बहुत सारे स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करूँ स्पोर्ट्स मोड की तो कबड्डी, क्रिकेट और बहुत सारे स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे। और अगर बात करें इसके पेडोमीटर की एक्यूरेसी की तो चलिए चलते हैं वॉकिंग पर। तो मॉर्निंग में मैंने वॉकिंग स्टार्ट की और उसके बाद सबसे पहले 100 स्टेप्स चले। तो 100 स्टेप्स चलने के बाद इसके अंदर रिजल्ट शो हुआ 112। उसके बाद 100 स्टेप्स और चले और इसके अंदर रिजल्ट शो हुआ 210 और उसके बाद टोटल 500 स्टेप्स चले और इसके अंदर शो हुआ 522। तो अगर बात करें पेडोमीटर की एक्यूरेसी की तो 95% तक एक्यूरेट है और एक्यूरेट रीडिंग्स और स्टेप काउंट शो करता है। उसके बाद आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वेदर का और इस स्मार्ट वॉच के अंदर प्रीवियस सेवन डेज का वेदर देखने को मिल जाता है। उसके बाद है ऑप्शन रिमोट कैप्चर का, तो रिमोट कैप्चर को भी टेस्ट कर लेते हैं। तो बेसिकली इस स्मार्ट वॉच के अंदर यहाँ पे क्लिक करके आप फ़ोन के अंदर इमेजेस ले सकते हो। तो यहाँ पे टाइमर ऑन हो जाता है। क्योंकि इस स्मार्ट वॉच के अंदर इनबिल्ट स्पीकर नहीं है तो फिर आप जो म्यूज़िक प्ले करोगे वो फ़ोन के अंदर ही प्ले होगा। बट अगर आप चाहो तो वॉच से कंट्रोल कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे क्लिक करके प्ले या फिर पॉज कर सकते हो। उसी के साथ नेक्स्ट या फिर प्रीवियस सॉन्ग भी प्ले कर सकते हो। तो इस तरीके से वर्क करता है इस स्मार्ट वॉच का म्यूजिक प्लेयर। उसके बाद ये स्मार्ट वॉच ब्रीथ करने के लिए भी गाइड करेगी। इसे ऑन करके आप यहाँ पे कुछ इनहेल और एक्सहेल की एक्सरसाइजेस कर सकते हो। उसके बाद इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको दो गेम्स देखने को मिल जाएंगे। एक है यंग बर्ड जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है, तो इस तरीके से आप इस गेम को खेल सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे कुछ एक और गेम है, इसे मैं तो नहीं समझ पाया बट और लास्ट में ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेटिंग्स का। तो सेटिंग्स के अंदर जाके यहाँ पे आपको स्टॉप वॉच, अलार्म और टाइमर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ मेन्यू स्टाइल चेंज कर सकते हो, ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो इस स्मार्ट वॉच की। तो यहाँ पे ये मैक्सिमम और ये मिनिमम ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी। उसके बाद वाइब्रेशन, थिएटर, थिएटर के अंदर बेसिकली जैसे ही आप इस ऑप्शन को ऑन करते हो वाइब्रेशन ऑन हो जाती है और यहाँ पे आपकी जो ब्राइटनेस है वो कम हो जाती है। पता नहीं ऑप्शन क्यों दिया है बट ये इसका फीचर है। उसी के साथ लास्ट में बेसिक से फीचर देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि रीसेट, पावर ऑफ और अबाउट सेक्शन। अबाउट सेक्शन के अंदर जाके यहाँ पे वॉच की सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी और लास्ट में देखने को मिल जाएगा दा फिट एप्लीकेशन का क्यूआर कोड। तो अब लास्ट में अगर बात करें कि क्या इस स्मार्ट वॉच को परचेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो मैं तो 100% रिकमेंड करूंगा। सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से बहुत ही कमाल की स्मार्ट वॉच है और फीचर्स लोडेड स्मार्ट वॉच है। तो इसके अंदर आपको बिल्ड क्वालिटी, डिस्प्ले वगैरह अच्छा देखने को मिल ही जाता है। उसी के साथ बैटरी बैकअप भी अच्छा है और बेसिक से फीचर देखने को मिल जाता है और वॉच फेसेस की क्वालिटी बहुत अच्छी है। और अगर बात करें एप्लीकेशन की, तो एप्लीकेशन के अंदर 100 प्लस वॉच फेसेस भी देखने को मिल जाते हैं और अगर आप चाहो तो कस्टम वॉच फेसेस भी लगा सकते हो। इस प्राइस रेंज के हिसाब से अगर बात करें इसके heart rate sensor, S P O two, pedometer, sleep monitor की एक्यूरेसी की, तो बहुत ही अच्छी एक्यूरेसी देखने को मिल जाती है। और इस प्राइस रेंज के अंदर पहली ऐसी स्मार्ट वॉच है जिसके अंदर सारे के सारे सेंसर्स की एक्यूरेसी बहुत अच्छी है। तो अगर आप कोई फिटनेस फ्रीक हो या फिर अगर आपको जिम वगैरह जाना पड़ता है तो उसके लिए ये बेस्ट है, क्योंकि सेंसर्स की एक्यूरेसी बहुत अच्छी है। तो अब तक हमने बात कर ली प्रोस की, तो अब हम बात करने वाले हैं कॉन्स की। तो पहला कॉन ये है कि इसके अंदर इनबिल्ट स्पीकर नहीं है। अगर इनबिल्ट स्पीकर होता तो ज़्यादा बेटर रहता, बट प्राइस रेंज को देखते हुए मैं ज़्यादा शिकायत नहीं कर सकता हूँ। उसी के साथ इसके अंदर थोड़ा बहुत कनेक्टिविटी इशू देखने को मिल जाता है। दा फिट एप्लीकेशन के साथ ये ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाती है और इसे वापस कनेक्ट करना पड़ता है, तो वो थोड़ा सा इरिटेटिंग हो जाता है। और ये जो बग है हो सकता है आगे आने वाले अपडेट्स के साथ फिक्स हो जाए, बट अभी के लिए तो ये दो कॉन्स है, उसके अलावा कोई भी दिक्कत नहीं है इस स्मार्ट वॉच के अंदर, उसके अलावा बेस्ट है। तो फाइनली बताता हूँ कि मैंने ये स्मार्ट वॉच 1700 में ऑर्डर कैसे की। तो बेसिकली आपको गूगल पे जाके फायरबोल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा। तो यहाँ पे एड्स वगैरह आते हैं, बट ये वाली जो है ये ऑफिशियल वेबसाइट है फायरबोल्ट की। तो यहाँ पे जाके आपको सर्च करना होगा Fireboltt Hurricane smart watch. तो यहाँ पे ये आ चुकी है, तो इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे ये स्मार्ट वॉच आपको टू थाउजेंड रुपीज़ तक देखने को मिल जाती है। तो 500 का तो इंस्टेंट डिस्काउंट हो गया। उसी के साथ आपको एक Coupan Code बताता हूँ। तो Coupan Code होने वाला है techoob। अगर आप चाहो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा वो Coupan Code, तो उसको अप्लाई करके आप 300 का डिस्काउंट और ले सकते हो। वैसे तो ये कोड मेरे चैनल का नहीं है, किसी और चैनल का है, क्योंकि मेरा अभी तक फायरबोल्ट के साथ कोई कॉलैब वगैरह नहीं हुआ है, तो मैं आपको कोई मेरे चैनल का Coupan Code तो नहीं दे सकता। तो मैंने दूसरे चैनल का दिया है, क्योंकि मैंने खुद ने भी वही कोड यूज़ करके 300 का डिस्काउंट लिया था। तो मैंने सोचा अगर 300 का डिस्काउंट मिल ही रहा है तो आपको भी बता देना चाहिए, ताकि आप सभी भी परचेज कर पाओ ये स्मार्ट वॉच सेवनटीन हंड्रेड रुपीज़ में। तो Coupan Code मैंने आपको दे ही दिया है डिस्क्रिप्शन में, बट अभी एक छोटी सी प्रॉब्लम है कि ये जो स्मार्ट वॉच है सोल्ड आउट हो चुकी है। तो अभी के लिए ये जो स्मार्ट वॉच है अवेलेबल नहीं है वेबसाइट पे, बट थोड़े से टाइम में हो सकता है आ जाएगी वापस स्टॉक में। तो फिलहाल के लिए आप नोटिफाई मी पे क्लिक कर सकते हो और यहाँ पे ये जो स्मार्ट वॉच है जैसे ही वेबसाइट पे आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको ये स्मार्ट वॉच अभी के अभी परचेज करनी हो तो आप मेरे से परचेज कर सकते हो। सारी डिटेल्स आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। सो अगर मुझसे परचेज करनी हो तो भी कर सकते हो। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और मेरे रिव्यू करने का स्टाइल अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।